नमस्कार दोस्तू NDTV इंडिया के मशूर पत्रकार रविश कुमार ने अपने पत्से इस्तिपदी दिया ये बात तो आप सबको पता हिए लेकिन जब से ही रविश कुमार बहुत चर्चा में आ गए दोस्तो रविश कुमार पत्रकारीता का वो चेरा है जिसे देखते हुए हम बड़े हुए रविश कुमार और उनका फेमर सो रविश की रूपोर्ट उम्र दराज लोगों के बीच हीट रही है जा उनका करियर अदभूत रहे है वह उनका नीजी जीवन एक रोलर कोस्टर की सवारी था रविश कुमार पत्रकारीता चात्रों के आदर से हैं और देश के सबसेट प्रभावशाली लोगों में से एक है लोग उनकी प्रोपेशनल लाइप के बारे में सब कुछ जानते लेकिन उनकी नीजी जिन्दकी के बारे में बहुत ही कम लोग जानते उनका करियर जितना रोचक रहा है उतनी फिल्मी उनकी लविश्टोरी भी है तो आज इस वीडियो में हम आपको बतने जा रहे हैं रविश कुमार और उनकी पत्नी नेनादास गुपता की इंट्रेस्टिंग फिल्म लविश्टोरी के बारे में इश्क में सेहरोना नामक किताब के विमोचन पर रविश कुमार ने अपने जज़बात जाहिर करते हुए कहा था कि जब तक आप किसी के साथ इश्क नहीं करते तब तक आपके जीवन में सुबह नहीं होती इसी पंक्ति के साथ सुरुवात करते हैं खुद रविश कुमार की लवी स्टोरी नमस्कार दोस्तों मैं दीपक राजपूत रविश कुमार का जन में 5 दिसंबर 1904 को बिहार के एक छोटे से गाउं में हुआ था उन्होंने अपनी हाई स्कूल की सिख्षया पटना के लोयोला हाई स्कूल में पूरी की थी जिसके बाद अपनी उच्ची सिख्षय के लिए वे दिल्ली चले गए और दिल्ली भी स्विद्या लेके प्रतिस्थित देश बंदू कोलेज में दाखिला लिया अपनी सिख्षय को आगे बढ़ते हुए रविष ने IIMC याने की भारती जन संचार संस्तान में हिंदी पत्रकारिता में इसनोक तर डिप्लोमा किया रविष कुमार जब दिल्ली उनिवर्सिटी के मशूर कोलेज देश बंदू कोलेज में पढ़ रहे थे तब वो civil service की परिक्षय की तेयारी भी कर रहे थे अपने कोलेज की दिनों में वहाँ मेदा वी छातरे थे ले किन वह ज़्यादा बातुनी नहींते याने की लोगों से ज़्यादा बोलते नहींते और थोड़े सरमीले थे हाला कि जब भिहार का या शर्मिला बच्चा नेना दास गुपता से पहली बार कोलेज के कारिक्रम में मिला तो मां उनके प्यार में पढ़ने से खुद को रोक नहीं पाया कोलकत्ता में जन्मी नेना दास गुपता दिल्ली के इंद्रप्रस्त कोलेज में बिये कर रही थी और उसके बाद उन्होंने जवरलाल विस्वी विद्याले से ए में भी किया था फिर दोनों एक दूसरे से मिलने लगे और दोनों में दोस्ती हो गई अपनी ग्रेजुएशन की पढ़ाई के दोरान नेना और रविष की लगतार मुलाकातों ने उनके बीच एक बंदन बना दिया जो जल्द ही प्यार में बदल गया था दोनों में भहुत अच्छी बोंडिंग थी दोस्तों मीडिय रिपोर्ट की मानने तो नेना यी वो थी जिन्नोंने रविष की अंग्रेजी भासा सीखने में मदद किया करती थी जिस तरह से हाफ गल्फ्रेंड मुई में अर्जुन कपूर को स्रद्दा कपूर अंग्रेजी सीखाया करती थी लेकिन उनकी शादी नहीं हुई और यहां रविष कुमार और नेना की शादी हो गई जल्दी रविष कुमार और नेना लगातार मुला कातो और बोद्दिक चर्चाओं ने एक दूसरे के साथ उनके संबंदों को गहरा कर दिया और दोनों के बीच का प्यार परवान चड़ने लगा अपने कोलेज की दिनों में एक दूसरे के साथ क्वालेटी टाइम बिताने से लेकर अपने करियर से एक दूसरे की मदद करने तक रविष कुमार और नेना दास गुपता एक दूसरे को लेकर काफी गंबीर थे यह जानने के बावजूत की नेना एक बंगाली और रविष एक ब्रहमन है इन दोनों ने अपने प्रेम की कहानी जारी रखी और इस उम्मीत के साथ एक दूसरे को डेट करना जारी रखा कि समय आने पर वे अपने अपने परिवार को अपने इंटरकाष्ट मेरित के लिए मना लेंगी उन्होंने एक दूसरों को साथ साल तक डेट किया था साथ साल तक एक दूसरे के साथ रहने के बाद रविश कुमार और नेनादास गुपता ने अपने माता पिता को एक दूसरे से शादी करने के अपने फेशले के बारे में बताने का निदने लिया यह कपल वीरोत का सामना करने के लिए तैयार था लेकि उन्हें विश्वास था कि वे दोनों अपने परिवार को मना लेंगी हलाकि जब समय आया तो दोनों के परिवार ने प्रस्ताव को काफी सक्ती के साथ सीधे खारीच कर दिया रवीश और नेना के लिए यह काफी कठीन समय था क्योंकि वे किसी अन्य व्यक्ति से शादी करने की कलपना भी नहीं कर सकते थे उनकी लाक कोशिसों के बावजूद रवीश का परिवार नेनादास गुपता से शादी करने की उनकी इस इच्छा से सेहमत नहीं था जिसके बाद रवीश ने अपने प्यार के लिए अपने परिवार को चोड़ने का फेशला किया रवीश कुमार ने अपनी गलफ्रेंड नेनादास गुपता से शादी करने का फेशला करने के बाद अपने परिवार से नाता तोड़ दिया दरसल रवीश कुमार का परिवार एक बेंगोली लड़की को अपने घर की भव मानने के लिए तेयार नहीं था येसे में रवीश कुमार ने परिवार से रिस्ता खत्म कर दिया अब इस बाद से कोई इनकार नहीं कर सकता कि रवीश ने अपने प्यार के लिए कई कुर्बानिया दी थी रवीश कुमार जो बेबाग द्रश्टी कोन के लिए जाने जाते हैं उन्होंने आउटलुक इंडिया के साथ एक साक्षातकार में अपनी प्रेम कहानी साजय की थी उन्होंने साजय किया था कि उनका प्यार अच्छे समय में भी भरी एक दर्दनाग प्रिक्रिया थी उन्होंने प्यार में खुद को एक अच्छा चातर बताया था रवीश ने बताया कि उन्हें द्रश्टी अपनी पत्नी से मिली है और दोस्तों रवीश की हवाले से कहा गया था कि इसकी अपनी दर्दनाग प्रिक्रिया थी और अच्छा समय भी था मैं प्यार में एक अच्छा चातर था वे कहते हैं कि हर सपल आदमी के पीछे एक औरत कहात होता है लेकिन वह कभी मेरे लिए पीछे नहीं रही और भी बहुत कुछ हुआ है कई बार मुझे लगता है कि मैं उनके वीचार बोल रहा हूं मैं उनसे अपनी द्रश्टी प्राप्द करता हूं हुआ एक कठोर आलोचा के उन्होंने मुझे सिखा है कि कैसे पढ़ना है कैसे देखना है उन्होंने मुझे समाज, सेर, इसकी संराचना सबसे जुड़ा हुआ बनाने में मदद की अपनी पड़ाई पूरी करने के बाद रविश कुमार ने साल 1994 में समाचार चेनल ND TV में अपना प्रवेश लिया था वह रेमन मेकसर से पुरुषकार, कोलदिप नेयर पत्रकारिता पुरुषकार, गनेशंकर विध्यारती पुरुषकार और पत्रकारिता में रामनात गवयन का उतकरष्ट पुरुषकार है रवीश कुमार ने वेसे तो कई किताब हे लिखी लेकिन एक बुक उनों ने प्यार पर भी लिगी जिसका नाम है इश्क में सहरोना अपनी शादी के बाद रविश कुमार और उनकी पतनी नेनादास गुपता ने अपने सुखी वेवैक जीवन की शुरुआत की दोस्तो रविश जहां अब अपने यूटूब चेनल रविश कुमार ओफिशल में काम करते हैं वही नेनादास दिल्ली उनिवर्सिटी के लेडी स्रीराम कोलेज में फोर वीमेन में इतियास की प्रोपेसर है अपनी शादी के बाद कुछ सालों के बाद कपल दो बेटियों के पेरेंसे बनें हाला कि उनके बारे में इंटरनेट पर कोई जानकारी उपलब्द नहीं है उन्होंने अपनी बेटी को लाइम लाइट से हमेशा दूर ही रखा रविष के कई साक्षतकारों में हमने उन्हें अपनी बेटियों के बारे में बात करते हुं सुनाये और यह शुकार करते हुए देखा कि आपने काम में बीजी होने के चलते वो अपने बेटियों के साथ ज्यादा समय नहीं बीता पाते हैं तो दोस्तों आपको रविश कुमार की लवी स्टोरी केसी लगी हमें कमेंड में जरूर बताना ये थी वीडियो केसी लगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद